हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं क्लास सेवेंथ के ज्योग्राफी के चैप्टर नंबर फाइव को, जिसका नाम है water. यानी कि इस चैप्टर में हम water के बारे में पढ़ने वाले हैं और water के से रिलेटेड बहुत सारी चीजें हम जानेंगे इस चैप्टर में। तो देखिए, पिछला जो हमने चैप्टर पढ़ा था चैप्टर नंबर फोर, वहां पर हमने एयर की बात की थी। आपने वो वीडियो देख लिया होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर हमारे चैनल पर देख सकते हैं, आप चैप्टर नंबर फोर को भी पढ़ सकते हैं। अब देखिए, water की यहाँ पर बात हो रही है, water के बारे में हम बहुत सी सारी चीजें इस चैप्टर में जानने वाले हैं। अब देखिए, water, water जब आपके दिमाग में आता है या फिर water वर्ड आप सुनते हैं तो क्या आप सोचते हैं? आप एक तरीके से नदियों के बारे में सोचते होंगे, या फिर जो वाटरफॉल होता है उसके बारे में सोचते होंगे, या फिर जो बारिश होती है उसके बारे में सोचते होंगे, या फिर आपके बोतल, नल, या फिर इस तरीके से जो water आपके आसपास मौजूद है या फिर जो ओशियन है उसके बारे में सोचते होंगे। तो ये एक तरीके से ऐसे फॉर्म्स हैं जिस रूप में हम water को देखते हैं। यानी कि water को हमने ओशियन के रूप में देखा है, या फिर हमने नल में देखा है, बोतल में देखा है, या फिर वाटरफॉल देखा है, रिवर्स देखे हैं, इस तरीके से। अब देखिए, यहां पर water जो है उसके बारे में एक चीज जान लेना चाहिए कि water जो है वो अपना शेप, साइज, पोजीशन, यानी कि वो कहां पर है, ये हमेशा चेंज करते रहता है। यानी कि ऐसा नहीं है कि water जो आप अपने नल में देख रहे हैं वो वहीं पर है। वो हो सकता है कि वो आपके नल में जो पानी आ रहा है वो दस साल पहले अमेरिका में हो, या फिर अमेरिका में जो आज पानी है वो पचास साल पहले हिमालय से बहकर गया हो। क्यों? क्योंकि जो water है अर्थ पर वो हमेशा कांस्टेंट मोशन में होता है, वो हमेशा घूमते रहता है। यानी एक जगह से दूसरे जगह, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म और एक स्थान से दूसरे स्थान। अब उसके लिए और भी चीजें हम आगे पढ़ेंगे डिटेल में तो पता चलेगा, लेकिन सबसे पहले हम एक चीज को जान लेते हैं और वो है water cycle. Water cycle जिसका की इमेज आप यहां पर देख पा रहे हैं। अब देखिए यहां पर क्या कहता है water cycle का definition, the process by which water continuously changes its form and circulates between ocean, atmosphere and land is known as the water cycle. यानी एक ऐसा प्रोसेस जिसके जरिए water अपना कॉन्स्टेंटली अपना पोजीशन या फिर फॉर्म को चेंज करते रहता है और हमेशा ही घूमते रहता है जमीन, ओशियन और आसमान के बीच में। इस प्रोसेस को हम water cycle के नाम से जानते हैं। अब water cycle को देखिए तो यहां पर आप देख सकते हैं दो इमेज हैं आपके सामने, एक तो आपके बुक में दिया गया है, एक मैंने इंटरनेट से उठाया है जिसके जरिए आपको मैं समझाऊंगा। अब देखिए यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर होगा ये कि जो सन है वो बहुत ज्यादा हीट प्रोवाइड करता है। आप जानते हैं कि गर्मी में आपको बहुत गर्मी लगती है और उसकी वजह से इवापोरेशन होता है। यानी कि जो आपके आसपास नदियां, तालाब आप देख रहे हैं, जो ओशियन है या फिर जो ग्राउंड पर कहीं भी water है, तो वो सन की गर्मी की वजह से इवापोरेट होता है। अब वो इवापोरेट होकर ऊपर जाएगा, इवापोरेट होकर ये अगर ऊपर जाएगा, ये ऊपर जा रहा है तो ऊपर जाकर क्या ये बन जाएगा, water वेपर का रूप ले लेगा और धीरे धीरे ऊपर जाकर ये ऐसे लेवल पर पहुंच जाएगा, इतने ऊंचाई पर पहुंच जाएगा कि जहां पर जो ठंड है वो काफी बढ़ जाती है। अब ठंड बढ़ गई तो क्या होगा, जो water वेपर है वो जमने लगेगा, वो ठंडा होने लगेगा और उसकी वजह से होगा कंडेंसेशन, यानी कि जो water वेपर है वो फिर से क्या हो जाएगा, एक तरीके का बादल का रूप ले लेगा और फिर वो आगे चलकर कहीं पर प्रेसिपिटेट के रूप में, यानी प्रेसिपिटेशन के रूप में, बारिश के रूप में जमीन पर फिर से वापस आ जाता है। तो ये एक तरीके का water cycle है। क्या होगा, आपके आसपास पानी है, इवापोरेशन हुआ, ऊपर गया, कंडेंसेशन हुआ, बादल बना, बादल से फिर बारिश हो गया, जमीन पर आ गया और फिर से आपके आसपास पानी आ गया। तो जो बारिश होती है वो कैसे होती है, बादलों से होती है। बादल कैसे बनते हैं, जो जमीन से इवापोरेशन होता है उससे बनते हैं और फिर वही प्रोसेस कंटिन्यूअसली चलते रहता है। अब यहां पर देखिए अंत में ये सारा पानी कहां जाता है, ओशियन में जाता है। तो ओशियन से इवापोरेशन भी होता है, लेकिन ओशियन जो है उसमें भी हमेशा मूवमेंट होते रहता है, यानी कि ओशियन में जिस तरीके से आपके आसपास हवाएं चलती हैं, नदियां बहती हैं, उसी तरीके से ओशियन में भी जो water है उसका मूवमेंट होते रहता है। अब यहां पर कहा जा रहा है कि देखिए water को अगर हम डिवाइड करें तो water को दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला तो आपका हो गया एक ऐसा फॉर्म ऑफ water जिसको कि आप यूज में ले सकते हैं, जिसको कि कहा जाता है फ्रेश water. और फिर एक water होता है जो कि सलाइन होता है, जिसको यूज में हम नहीं ले सकते हैं, सलाइन water. जैसे कि आपका ओशियन में जो water होता है वो सलाइन होता है। तो हम नेक्स्ट टॉपिक इसमें पढ़ते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ water बॉडीज, यानी जो water है उसको किन किन फॉर्म में हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, बांट सकते हैं, किस रूप में हमारे पृथ्वी पर पानी मौजूद है। अब देखिए यहां पर बात किया जा रहा है कि पूरे पृथ्वी का जितना भी सरफेस है, सरफेस मतलब जो जमीन का सरफेस होता है उसकी बात की जा रही है कि जो सरफेस है उसका थ्री फोर्थ यानी कि तीन चौथाई हिस्सा जो है वो पानी से भरा हुआ है, कवर किया हुआ है पानी से। लेकिन ये कैसा पानी है, ये ओशियन का पानी है, ये सेलाइन water है, इसको आप यूज नहीं कर सकते हैं अपने यूज में। तो ये एक तरीके का हो गया सेलाइन water. सेलाइन water क्या होता है, यहां पर बताया गया है कि देखिए water का सैलिनिटी यानी कि उसमें कितना खारापन है, इसको हम नापते हैं कि एक हजार ग्राम पानी में कितना ग्राम सैलिनिटी है। यानी कि सैलिनिटी कहने का क्या मतलब है कि जो पानी है उसमें बहुत बड़ी मात्रा में केमिकल्स है। केमिकल्स में मेनली आपके आ जाते हैं जो सॉल्ट होते हैं वो, यानी जो नॉर्मल सॉल्ट आप अपने घर में यूज करते हैं उसी की बात यहां पर हो रही है। अब हम देखें तो water पूरे अर्थ पर किस किस फॉर्म में है। सबसे पहले तो देखिए ओशियंस आ जाते हैं। पूरी पृथ्वी पर जितना भी पानी है उसका 97.3% water जो है वो सेलाइन water है, और किस फॉर्म में है, वो है ओशियन के फॉर्म में।
अब देखिए ओशियन के फॉर्म में है तो ओशियन में तो आप जानते हैं कि आप उसके पानी को यूज नहीं कर सकते, तो यह बिल्कुल ही आपका वेस्ट हो गया, इसको आप अपने पीने में, नहाने में, खाने में यूज नहीं कर सकते हैं। अब आता है फ्रेश water. फ्रेश water ऐसा water जिसको कि आप चाहें तो डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। फ्रेश water में क्या आ जाएंगे? जो आपके ग्लेशियर्स हैं यानी जो आइस कैप्स हैं ये आ जाते हैं। फिर जो आपका ग्राउंड water होता है वो आ जाता है। ग्राउंड water आपने यूज किया होगा, बोरिंग जो बोर करके पानी निकाला जाता है उसकी बात यहां पर हो रही है। फिर फ्रेश water लेक्स आ जाते हैं, फिर इनलैंड सीज और साल्ट लेक आ जाते हैं। तो ये जो है ये एक तरीके से आपके आ जाते हैं खारे पानी के रूप में। ये जो आपका ये वाला है ये आपका फ्रेश water नहीं है, ये आपका एक तरीके से जो साल्ट water होता है, खारा पानी होता है, उसी की बात यहां पर हो रही है। अब इनलैंड सीज क्या होते हैं या फिर साल्ट लेक क्या होते हैं, जहां पर जो पानी है खारा है, वैसी बात हो रही है। अब इसके अलावा एटमॉस्फेयर में भी water मौजूद है, इसके साथ साथ नदियों में भी water मौजूद है। अब इनके परसेंटेज को देखें तो जो 97.3% तो चला गया हमारा ओशियन में, उसके बाद 2% कहां पर है, 2% है हमारे ग्लेशियर्स के रूप में यानी आइस कैप्स के रूप में। फिर जो बचा हमारे पास पानी उसमें से 0.68% कि, किस रूप में है, ग्राउंड water के रूप में है। फिर उसके बाद जो है उसमें से कितना, 0.009%, फिर उसके बाद साल्ट लेक्स के रूप में 009%, फिर यहां पर 0.00019%, फिर 0.0001%। तो देखिए नदियों में जो पानी हम देखते हैं वो पूरी पृथ्वी पर जितना पानी मौजूद है उसमें से कितना कम है आप सोच सकते हैं। कहां 100% और 100% में से 0.0001%। अब देखिए ये जो अमाउंट है ये काफी कम है। अब देखिए ये जो अमाउंट है इसको हम समझने के लिए यहां पर एक एक्टिविटी देखेंगे, लेकिन उसके पहले यहां पर एक चीज बताया गया है कि देखिए जो पूरी हमारे पृथ्वी का ओशियन है, यहां पर जो सैलिनिटी होती है वो करीब 35 ग्राम होती है। यानी कि अभी मैंने बताया था कि 1000 ग्राम में से ग्राम के हिसाब से सैलिनिटी बताई जाती है, तो 35 ग्राम आपका सैलिनिटी होता है ओशियन का जनरली। लेकिन जो डेड सी है इजराइल में, इसका सैलिनिटी है 340 ग्राम, यानी कि 1000 ग्राम में से 340 ग्राम क्या है, साल्ट है। तो वहां पर अगर आप तैरने जाइएगा तो आप कभी डूबिएगा ही नहीं, आप ऊपर ही हमेशा ऐसे लेटे हुए रहिएगा, आपको कुछ नहीं होगा, कभी भी आप डूबिएगा नहीं, आप मरिएगा नहीं। लेकिन अगर आप ओशियन में जाते हैं और कहीं जाते हैं तो आप डूब सकते हैं। अब यहां पर यह एक्टिविटी क्या कहता है, ये एक्टिविटी, एक्टिविटी आप देख सकते हैं। ये एक्टिविटी आपको एक तरीके से समझाने के लिए है। जैसे अगर मैंने अभी ऊपर परसेंटेज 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 बात की तो आपको उतना समझ में नहीं आया क्या हो रहा है, ये है, बहुत पानी है, बहुत पानी है। लेकिन आपको एग्जाम्पल यहां पर दिखाया गया है। यहां पर कहा जा रहा है कि आप 2 लीटर पानी लीजिए, दो लीटर, दो लीटर पानी लीजिए, उसमें से आप क्या कीजिए कि आप नौ चम्मच निकालिए और ये नौ चम्मच पानी क्या होगा, ये होगा हमारा आइस कैप्स, यानी कि जो ग्लेशियर्स हैं वो। फिर दो चम्मच निकालिए पानी, दो चम्मच क्या है, दो चम्मच है आपका जो आपका ग्राउंड water है उस फॉर्म में। उसके बाद देखिए और निकालिए आधा चम्मच पानी, आधा चम्मच के रूप में क्या है, हमारे फ्रेश water लेक्स हैं, यानी जो मीठे पानी वाले जो लेक हैं वो हैं। और इसके बाद एक बूंद निकालिए, एक बूंद, एक बूंद आपका क्या हो गया, आपका नदी का पानी हो गया, जो आपके आसपास नदियां बहती हैं उसका पानी। तो आप समझ सकते हैं कि कितने कम अमाउंट में हमारे पास फ्रेश water मौजूद है, जिसकी वजह से हमको इसको संभाल कर रखना या फिर इसको कंजर्व करना बहुत ही जरूरी हो जाता है। अब देखिए यहां पर water जो है वो हमारे सर्वाइवल के लिए बहुत ही एसेंशियल है, बहुत जरूरी है। पानी के बिना आप भी नहीं जिंदा रह सकते हैं, मैं भी नहीं जिंदा रख सकता हूं, और हमने देखा कि कितना इंपॉर्टेंट है। अब water जो है उसको वेस्ट करना या फिर उसको एक तरीके से बर्बाद करना बहुत ही खराब होगा अगर हम उसको बर्बाद करते हैं तो। इसके बाद आते हैं हम ocean circulation पर, यानी कि water जो मूवमेंट है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। शुरू में ही चैप्टर को शुरू करने समय ही मैं, मैंने कहा था कि जो water है हमारे अर्थ पर वो रेगुलर मूवमेंट में होता है, वो एक तरीके से स्थिर कभी नहीं रहता है। अब ocean circulation की बात करें तो जो ocean circulation है उसमें देखिए जो आपका ओशियन का पानी है उसमें मूवमेंट की यहां पर बात की जा रही है कि यानी जो water है ओशियन का वो कैसे मूव करता है। अब देखिए जो water का जो मूवमेंट होता है ओशियन में उसको तीन पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं, waves, टाइड्स और करेंट्स। इन तीनों के बारे में बारी-बारी से हम पढ़ने वाले हैं। लेकिन देखिए ओशियन का मूवमेंट, मूवमेंट हो रहा है, जिस तरीके से नदियां बहती हैं उसी तरीके से सिमिलर होता है, लेकिन एग्जैक्ट सेम नहीं होता है, सिमिलर होता है, उसी तरीके से मूवमेंट होता है। लेकिन अगर आप जाते होंगे कहीं पॉन्ड में या फिर लेक में तो वहां पर आप देखते होंगे कि जो पानी है वो बिल्कुल शांत है, और आपने अभी तक इमेजिन किया होगा कि जो ओशियन है वो बिल्कुल एक पॉन्ड की तरह है जहां पर बहुत सारा पानी है जिसमें कि कोई मूवमेंट नहीं होता है। वैसा नहीं है। ओशियन जो है उसमें बहुत तरीके के मूवमेंट होते रहते हैं जिसकी वजह से एक जगह का पानी दूसरी जगह, दूसरी जगह पानी तीसरा जगह घूमते रहता है। यहां पर यही है कि देखिए waves, टाइड्स, करेंट्स, इन तीनों के बारे में, तीनों के बारे में हम यहां पर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं waves के बारे में कि waves क्या होते हैं और waves किस तरीके से काम करते हैं। अब देखिए वेव, आपने समुद्र को देखा होगा मूवीज में, या फिर आप में से बहुत सारे लोग समुद्र किनारे गए होंगे, समुद्र का मजा भी लिया होगा, तो वहां पर आपने देखा होगा कि waves हमेशा आते रहते हैं। waves जो हैं वो हमेशा आते रहते हैं, यानी कि इस तरीके का आप ये जो यहां पर देख रहे हैं ऐसा वेव आते रहता है। ये आप एग्जाम्पल यहां पर फोटो से देख सकते हैं। यहां पर ये जो क्या है, ये एक तरीके का वेव है जो किनारे की तरफ आ रहा है। अब ये वेव होता क्या है इस चीज को समझते हैं।
अब देखिए वेव एक तरीके का मूवमेंट होता है जिसमें कि water जो है सर, जो water का सरफेस है water, वो ऊपर नीचे होता है, ऊपर नीचे। अब ऊपर नीचे बोलूंगा तो आपको नहीं समझ में आएगा, ऊपर नीचे किस तरीके से, ऐसे, ऐ, इस तरीके से ऊपर नीचे होता है, इस तरीके से। यानी कि ये वाला जो है एक बार ऊपर जाएगा, एक बार नीचे जाएगा, इस तरीके से, और इस तरीके से ऐसे ऐसे मूवमेंट होता है इस तरीके से। तो ये एक तरीके का वेव होता है। अब वेव के बारे में आपने पढ़ा होगा या फिर आगे आपको साइंस क्लास में भी पढ़ने हैं, साइंस में भी पढ़ना है, तो उसी वेव की यहां पर बात हो रही है। तो ये तो जनरल वेव हो गया कि जिसमें कि water जो है वो मूव करता है और आपका water मूव करता है और किनारे की ओर सभी चीजों को ढकेलता है। लेकिन ये वेव जनरेट होता कैसे है? जनरली वेव जो जनरेट होता है वो एयर की वजह से होता है, यानी कि जो विंड होता है, विंड एक तरीके से जब मूव करता है तो जो आपका पानी है उस पर प्रभाव डालता है, जिसकी वजह से waves क्रिएट होते हैं। यहां पर आपको बताया गया है waves are formed when winds scrape across the ocean surface, the stronger the wind blows the bigger the wave becomes. यानी कि जो हवाएं चलती हैं उन हवाओं की वजह से वेव का निर्माण होता है, जो कि आपको समुद्र के किनारे देखने को मिलता है। तो समुद्र के किनारे जो आप वेव देखते हैं जनरली जब आप घूमने जाते हैं तो वो बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं, यानी कि आपको पैर टच कर रहा है, आपको थोड़ा मोड़ा मजा आ रहा है, आपको बहुत अच्छा लग रहा है, वैसा वेव होता है और बहुत ही अच्छे अच्छे साउंड भी सुनने को मिलते हैं। लेकिन जब ये जो मूवमेंट है वेव का, यानी वेव का निर्माण का कारण कुछ दूसरा हो जाता है, जैसे कहीं पर वोल्केनो इरप्शन हो गया, कहीं पर अर्थक्वेक आ गया, या फिर किसी और तरीके का प्लेट का मूवमेंट हो गया समुद्र के अंदर, वैसी जब गतिविधि होती है तो वैसी गतिविधि की वजह से जो वेव क्रिएट होता है, tide वेव क्रिएट होता है, ये बहुत ही बड़ा होता है और ये नॉर्मल वेव से काफी अलग होता है। इस वजह से इसको हम वेव नहीं बल्कि सुनामी कहते हैं, सुनामी। अब सुनामी मैंने कहा तो आपके दिमाग में इमेजेस आ गए होंगे और आपको समझ में आ गया होगा कि ये किस तरीके के वेव की बात हो रही है। अब ये जनरेट क्यों होता है सुनामी? सुनामी जनरेट होता है जब कहीं समुद्र के नीचे या फिर समुद्र के आसपास अर्थक्वेक आ जाए, कहीं पर समुद्र में या फिर समुद्र के किनारे वोल्केनो इरप्शन हो जाए, या फिर कहीं पर लैंडस्लाइड हो जाए, under water landslide. Under water landslide क्या होता है कि देखिए जो प्लेट्स हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स जिनके बारे में चैप्टर 2 में हमने पढ़ा था, वो प्लेट्स जब मूव करते हैं इस तरीके से, प्लेट सटा हुआ है, कभी ऐसे चला गया, कभी ऐसे चला गया, कभी वो मूव कर गए, तो वहां पर उस तरीके की गतिविधि जब होती है तो वहां पर बहुत ही बड़े स्तर पर waves का निर्माण होता है, जिनको कि सुनामी कहा जाता है। और ये कितने बड़े हो सकते हैं? ये 15 मीटर ऊंचे भी हो सकते हैं। तो अभी हमने जो वेव की बात की, वहां पर आपने देखा होगा वेव कितना होता है, 1 फुट ऊंचा, आधा फीट ऊंचा या फिर 2 फीट ऊंचा, उससे ऊंचा नहीं आता है। लेकिन जब सुनामी आता है तो 15 मीटर ऊंचा, 20 मीटर ऊंचा, इतना ऊंचा आता है।
और जो सुनामी होता है, अब तक का सबसे बड़ा सुनामी कितना बड़ा आया है, वो है डेढ़ सौ मीटर ऊंचा। डेढ़ सौ मीटर आप सोच लीजिए कि डेढ़ सौ मीटर कितना होता है, करीब 500 फीट की बात हो रही है, 500 फीट ऊंचा लहर। और उसी तरीके से ये जो सुनामी है इसका स्पीड कितना होता है, इसका स्पीड होता है 700 किलोमीटर प्रति घंटा, 700 किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए ये सभी जगह 700 किलोमीटर नहीं होगा, जहां पे ये सुनामी ओरिजिनेट होगा, जहां से बनेगा, उसके आसपास के इलाके में इसका इतना स्पीड रहेगा, धीरे धीरे ये कम हो जाता है। और देखिए सुनामी जो है, जो कि 2004 में आया था इंडिया में, उसकी वजह से बहुत ज्यादा वाइड स्प्रेड डैमेज हुआ था, जो कि कोस्टल एरियाज थे इंडिया के, और इसके अलावा इंडिया के आसपास के और जो कंट्रीज थे वहां पर भी। और इंडिया का जो एक तरीके से सदर्न मोस्ट पॉइंट था, इंदिरा पॉइंट, वो सबमर्ज हो चुका था सुनामी के बाद, और इस तरीके से करीब हजारों की संख्या में लोगों की मौत हुई थी। अब यहां पर देखिए सुनामी के बारे में बताया गया, सुनामी वर्ड के बारे में। तो देखिए सुनामी जो है एक जापानीज वर्ड है जिसका मतलब होता है हार्बर waves, क्योंकि जो ये जब इस तरीके का मूवमेंट होता है, इस तरीके का वेव आता है, तो उसकी वजह से जो हार्बर्स होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। हार्बर्स एक तरीके से जो आपका किनारा होता है, समुद्र का किनारा जहां पर जहाज लगते हैं, उसको कहा जाता है। अब यहाँ पर सुनामी के बारे में बताया गया है 2004 के सुनामी के बारे में, तो इसको आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पर सिंपली मैं शॉर्ट में बता देता हूं कि 2004 का जो सुनामी आया था ये आया था 26 दिसंबर 2004 में। इसमें क्या हुआ था कि जो सुमात्रा है उसके वेस्टर्न बाउंड्री पर एक अर्थक्वेक अर्थक्वेक आया था 9.0 रिक्टर स्केल का। और क्योंकि यहाँ पर देखिए जो इंडियन इंडियन प्लेट था वो बर्मा प्लेट के नीचे चला गया था, यानी कि जो प्लेट मूवमेंट हुआ था उसकी वजह से 2004 का सुनामी आया था और इसकी वजह से अर्थक्वेक आया था और करीब जो ओशियन फ्लोर था उसमें 10 से 20 मीटर का मूवमेंट हुआ था और इस वजह से जो हमारा सुनामी था वो जनरेट हुआ था। अब इसके बाद जो वहां पर स्पीड थी पूरे water की वो करीब 700 700 से 900 किलोमीटर प्रति घंटा थी, लेकिन इंडिया के पास आते आते तक ये स्पीड घट तक 70 किलोमीटर प्रति घंटा हो चुकी थी। और सुनामी जो था वो 3 किलोमीटर अंदर तक आ गया था और जिसकी वजह से करीब 10,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी थी और बहुत सारे लोग जो थे वो प्रभावित हो चुके थे। इस तरीके से और भी जानकारी आप चाहें तो यहाँ पर पढ़ सकते हैं। अब इसके बाद देखिए सुनामी को हमने या फिर waves को पढ़ लिया। waves क्या होते हैं? waves एयर की वजह से मूवमेंट जो होता है water का, ओशियन water का, वो वेव होता है। उसके अलावा waves जनरेट होते हैं आपके अर्थक्वेक, वोल्केनो या फिर आपके प्लेट, प्लेट मूवमेंट की वजह से भी। तो उस तरीके का जो वेव जनरेट होता है वो बहुत ही बड़ा वेव होता है जिसको कि हम सुनामी के नाम से जानते हैं और वो काफी डिस्ट्रक्टिव होता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और टाइड्स के बारे में पढ़ लेते हैं। अब देखिए टाइड्स क्या होते हैं। देखिए ये वेव जिस तरीके से ओशन में मूवमेंट होता है उसी तरीके से टाइड्स भी एक तरीके का मूवमेंट होता है, यानी टाइड्स नहीं, इसको tide कहा जाता है, tide.
अब tide में होता क्या है? tide में होता है कि जो ओशियन का water है उसका लेवल कम और ज्यादा होता है। यानी कि tide दो प्रकार के होते हैं, पहला तो हाई tide होता है और दूसरा होता है लो tide. अब देखिए हाई tide होगा तो ओशियन water का लेवल ऊपर चला जाएगा और लो tide होगा तो ओशियन water का लेवल नीचे चला जाएगा। इसको मैं आप, आपको एक इमेज दिखाता हूं जिसके जरिए आप इसको अच्छी तरीके से समझने पाएंगे। अब देखिए यहां पर आप देख सकते हैं इस इमेज में, तो ये जो इमेज है इसमें एक तरीके से सिंपल सिचुएशन है कि water का लेवल कहां तक है। water का लेवल आप देख सकते हैं यहां तक है, water जो है वो भरा हुआ है यहां तक। और इसके बाद ये समुद्र का एक हिस्सा है, आपको यह सामने पहाड़ दिख रहा है तो ऐसा मत सोचिएगा कि ये कोई तालाब है, ये समुद्र का हिस्सा है जुड़ा हुआ है। अब इसके बाद देखिए हाई tide आया तो हाई tide में क्या हो गया, ये पूरा भर गया, ये ऊपर तक पानी चढ़ गया, बहुत ही ऊपर तक देख सकते हैं, इधर पूरा भर चुका है पानी से, कहीं भी आपको कोना दिख नहीं रहा है। ये हाई tide है कि नॉर्मल लेवल से ऊपर पानी का स्तर बढ़ चुका है। सिंपली आप कंपेयर कीजिए, यहां पर आप जैसे देख सकते हैं, यहां पर आप जैसे देखिए कि यहां पर यहां कितना पानी है और यहां कितना पानी है, तो ये दोनों को कंपेयर कीजिए, ये नॉर्मल है, ये हाई tide है। और वहीं देखिए ये जो नीचे वाला इमेज है ये लो tide है। अब लो tide में क्या हो गया, यहां पर ये जो पानी का स्तर था ये बहुत ही नीचे चला गया। कितना नीचे चला गया, बहुत ही नीचे चला गया कि यहां पर ये जो पूरा हिस्सा था यहां तक पानी टच कर गया, पूरा ये हिस्सा देख सकते हैं खाली हो चुका है, बिल्कुल ही जमीन हमें दिख रहा है। तो ये क्या है, ये हमारा लो tide है। हाई tide में जब पानी का स्तर बढ़ गया, लो tide में पानी का स्तर घट गया। आप YouTube पर वीडियो सर्च कीजिएगा, आपको इस तरीके से बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें कि हाई tide और लो tide क्या होता है आपको पूरा समझ में आ जाएगा एक ही वीडियो को देखकर। अब देखिए ये तो बात हो गई कि रियलिटी में क्या इफेक्ट होता है हाई tide और लो tide का। अब बात करते हैं कि tide जो है ये उठते क्यों हैं या फिर कैसे उठते हैं, हाई tide या फिर लो tide ये सभी क्यों उठते हैं, इन चीजों को हम देखने वाले हैं। तो देखिए यहां पर अगर हम आगे बढ़े चैप्टर में तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट और सबसे बेसिक पॉइंट एक वर्ड में जो आंसर है वो ये है कि ये जो हाई tide या फिर लो tide होता है ये सन और मून के ग्रेविटेशनल पुल की वजह से होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से होता है। तो देखिए जिस तरीके से जो अर्थ है वो ग्रेविटेशन की वजह से मून को या फिर जो चांद है उसको बांध कर रखती है कि अपने उसके चारों ओर घूमती है, उसी तरीके से जो मून है वो तो वो भी तो अर्थ के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगाएगा और जो सन है उसका ग्रेविटेशनल फोर्स तो लगता ही है। अब देखिए ये काम कैसे करता है इसको हम समझते हैं। इसमें देखिए होता यह है कि यहां पर ये जो इमेज आप ये देख रहे हैं, इस इमेज की बात करते हैं।
पहले देखिए इस इमेज की बात करते हैं। इसमें क्या है, इसमें अभी सन को हटा दीजिए, सन की बात नहीं करेंगे, पहले हम मून और अर्थ की बात करेंगे। अब देखिए मून और अर्थ में क्या हो रहा है, यहां पर अर्थ जो है मून के ऊपर ग्रेविटेशन लगा रहा है, यानी कि एक तरीके से उसको अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा है। लेकिन ग्रेविटेशन में आप क्या जानते हैं, ग्रेविटेशन में होता है कि जो फोर्स लगता है वो दोनों के ऊपर लगता है, यानी जितना मून के ऊपर फोर्स लग रहा है उतना ही फोर्स अर्थ के ऊपर लग रहा है। अब इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से होगा कि जो अर्थ है इसके ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स लगाया जा रहा है मून के द्वारा, मून के द्वारा ग्रेविटेशनल फोर्स लगाया जा रहा है, तो अर्थ जो है उस पर हमें जमीन पर उतना प्रभाव देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जो समंदर का पानी है, जो ओशियन का पानी है, वो एक तरीके से उसकी ओर खींचा चला जाता है। यानी कि मान लीजिए ऊपर से चांद अगर मुझे अट्रैक्ट कर रहा है तो पृथ्वी उतना नहीं हिलेगी, लेकिन मैं अगर समुद्र का पानी हूं तो मैं थोड़ा सा ऐसे ऊपर उठ जाऊंगा, इस तरीके से समुद्र का जल स्तर जो है वो ऊपर उठ जाएगा, ऐसा होगा। बिल्कुल यही चीज होता है आपके इसमें tide उठने में। अब देखिए tide हो रहा है, यहां पर हमने बात कर ली कि मून का ग्रेविटेशनल फोर्स, लेकिन यहां पर केवल मून काम नहीं करता है बल्कि इसके अलावा सन भी काम करता है, सन भी काम करता है, तो ये दोनों मिलकर फोर्स लगाते हैं। अब ये दोनों मिलकर फोर्स लगाते हैं तो कभी देखिए क्या होगा कि ये दोनों एक डायरेक्शन में होंगे, ये दोनों एक डायरेक्शन में होंगे, तो यहां पर हमें बहुत ज्यादा एक तरीके से अट्रैक्शन मिलेगा। तो इस कंडीशन में, यानी कि ये जो दोनों कंडीशन देख रहे हैं जिसमें कि सन, मून, अर्थ तीनों एक लाइन में हो, एक सीध में हो, तो इस कंडीशन में हमको देखने को मिलता है spring tide. Spring tide, spring tide में क्या होता है, स्प्रिंग tide में होता है कि ये तो तीनों एक सीध में है, या तो इस तरीके के सिचुएशन में या तो इस तरीके के सिचुएशन में। ये सिचुएशन में क्या होता है कि जो स्प्रिंग tide होता है वो आता है। स्प्रिंग tide में क्या होता है कि जो समुद्र का जल स्तर है वो नॉर्मल हाई tide से भी ज्यादा उठेगा। नॉर्मल हाई tide में मान लीजिए 10 मीटर उठता है, लेकिन जब स्प्रिंग tide आएगा तो उस समय क्या होगा, 12 मीटर 15 मीटर उठेगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों जो हैं ये मिलकर पानी को अट्रैक्ट कर रहे हैं। अब देखिए यहां पर आप सोचिएगा कि यहां पर ठीक है, ये तो हम समझ गए कि ये हाई tide आता है, हाई tide आता है तो यहां पर समझ गए कि इस डायरेक्शन में हाई tide आएगा क्योंकि यहां पर अट्रैक्शन काम कर रहा है। लेकिन अब यहां पर और भी डायरेक्शन में टाइड्स क्यों आ रहे हैं, यानी कि हमने कहा कि दो बार हाई tide आएगा और दो बार लो tide आएगा, ये कैसे आता है इसको समझते हैं। हमने ये देख लिया कि अट्रैक्शन की वजह से ये पानी को खींचता है जिसकी वजह से उसका स्तर बढ़ जाता है। लेकिन अब दो बार हाई tide और दो बार लो tide कैसे आता है? अब देखिए यहां पर एक प्लेस है, मान लीजिए ये हमारा इंडिया है, इंडिया जो है यहां पर हाई tide आया और इसके साथ साथ पृथ्वी के बिल्कुल पीछे वाले हिस्से में भी हाई tide आता है। ऐसा नहीं कि यहां पर हाई tide आए तो यहीं पर केवल हाई tide आए, बात खत्म। यहां पर हाई tide आएगा, यहां पर हाई tide आएगा और पीछे वाले हिस्से में, इस हिस्से में भी हाई tide आएगा। और देखिए अब यहां पर पानी का जल स्तर बढ़ रहा है तो पानी इसको ज्यादा चाहिए, कहां से आएगा वो? तो वो आता है इन दोनों डायरेक्शन से, इन दोनों डायरेक्शन से, यहां से और यहां से, यहां से और यहां से, इन दोनों डायरेक्शन से, इन दोनों जगहों से आता है क्या? पानी आता है, जिसकी वजह से यहां का पानी का जो जल स्तर है वो घट जाता है। और यहां पर क्या हो जाएगा? इन दोनों जगहों पर लो tide आता है, लो tide. तो यहां पर आप समझ गए कि एक साथ दो जगह पर हाई tide आएगा और दो जगह पर लो tide आएगा। तो इस वजह से क्या हम समझे कि दो मतलब है पृथ्वी पर जब भी tide आता है तो एक बार में दो जगह पर हाई tide और दो जगह पर लो tide आएगा। अब यहां पर बात है कि हर जगह पर कैसा, कैसे दो बार हाई tide और दो बार लो tide आता है। अब देखिए यहां पर पृथ्वी को हम जानते हैं कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूम रही है, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूम रही है तो उसकी वजह से हर एक जगह जो है वो एक दिन में एक चक्कर तो लगा ही लेगा। एक बार यहां था तो यहां पर क्या हुआ, हाई tide आया। यही इंडिया घूमकर यहां पहुंचा इस पोजीशन में तो क्या लो tide आएगा। फिर से इस पोजीशन में पहुंचा तो क्या होगा, हाई tide आएगा। फिर से इस पोजीशन में पहुंचा तो क्या हो गया, लो tide आएगा। तो इस तरीके से हर एक जगह पर पृथ्वी पर दो बार हाई tide और दो बार लो tide आता है। यह तो हम समझ गए कि किस तरीके से हाई tide और किस तरीके से लो tide आता है। अब हम फिर से बात करते हैं यही हमारे स्प्रिंग tide और नीप tide की। तो देखिए स्प्रिंग tide में क्या होता है, स्प्रिंग tide में जो tide है वो नॉर्मल tide से ऊंचा उठता है। तो स्प्रिंग tide का हमने कंडीशन जान लिया कि जब एक सीध में होते हैं, यानी कि तीनों जो हैं ये एक सीध में रहेंगे तो क्या होगा, स्प्रिंग tide आएगा, या तो ये सिचुएशन या तो ये सिचुएशन, जिसकी वजह से जो ये दोनों सन और मून का ग्रेविटेशनल फोर्स एक साथ मिलकर काम करता है और tide बड़ा आता है। ये हो गया हमारा एक तरीके से स्प्रिंग tide. अब नीप tide में क्या होगा, क्योंकि देखिए जो मून है वो हमेशा घूमते रहता है, तो कभी मून यहां पर होगा, कभी मून यहां पर होगा, कभी यहां होगा, कभी यहां होगा, कभी यहां होगा। इस तरीके से मून अपना पोजीशन चेंज करते रहता है क्योंकि वो पृथ्वी के चारों ओर घूमता है। अब देखिए यहां पर होता है कि जो आपका फुल मून होता है या फिर न्यू मून होता है, उससे सातवां दिन, सातवां दिन क्या होगा, मून इस कंडीशन में होगा या फिर इस कंडीशन में होगा, या तो यहां पर होगा या तो यहां पर होगा। इस समय में क्या होगा कि जो हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स काम कर रहा है वो सन का और मून का अलग-अलग डायरेक्शन में काम करेगा। मून इधर की ओर खींचेगा और सन इधर की ओर खींचेगा, तो दोनों के जो एक तरीके से फोर्स हैं ये मिलकर पानी को एक तरफ खींच नहीं, नहीं पाएंगे, बल्कि ये इस तरफ का फोर्स काम करेगा इस डायरेक्शन में। उसकी वजह से क्या होगा कि जो हमारा tide आने वाला था 10 मीटर ऊंचा, वो 10 मीटर ऊंचा नहीं आएगा, बल्कि वो आएगा 5 या 6 मीटर ऊंचा। और जहां पर एक तरीके से लो tide आने वाला था, क्या 10 मीटर पानी का जलस्तर नीचे चला जाता था, वहां पर 10 मीटर नहीं जाएगा बल्कि 5-6 मीटर ही जाएगा। तो इस तरीके से जब हमारा नीप tide आता है तो उसमें क्या होता है, इसमें होता है कि हमारा जो है कि जो पानी जो tide आता है, हाई tide उतना ऊंचा नहीं आएगा और लो tide उतना नीचे नहीं जाएगा। तो ये यहां पर बात हो गई कि tide जो है वो एक तरीके से काम करता है। अब यहां पर मैंने बात की कि फुल मून और न्यू मून ये एक तरीके से छूट गया था, तो ये जो दोनों कंडीशन है ये हमारा न्यू मून और फुल मून का होता है। जैसे ये वाला न्यू मून हो गया और ये वाला फुल मून का कंडीशन हो गया, इसी कंडीशन में हमारे स्प्रिंग tide आते हैं। अब यहां पर और भी बातें बताई गई हैं, तो यही सब बात है। तो यहां पर आप चाहें तो यहां पर आप इसको पढ़ सकते हैं, पढ़ने से बहुत ज्यादा आपको काम मिलेगा, फायदा मिलेगा। अब यहां पर देख लेते हैं कि जो tide होता है इसका क्या इंपॉर्टेंस होता है। इस टाइड्स के इंपॉर्टेंस हम देख लेते हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन में आ सकता है। तो सबसे पहला है कि tide जो है वो नेविगेशन में हेल्प करता है। हाई tide जो है उसकी वजह से नेविगेशन करना काफी आसान हो जाता है। Water लेवल को ये राइज कर देते हैं, जिसकी वजह से जो नाव होते हैं, जहाज होते हैं, वो समुद्र के किनारे तक आ सकते हैं और जो हार्बर होता है वहां पर आसानी से पहुंच सकते हैं। अब देखिए जो हाई tide होता है उसकी वजह से फिशिंग जो है वो बहुत ही आसान हो जाती है या फिर उसमें बहुत ही मदद मिलती है, क्योंकि ज्यादा बड़ी मात्रा में जो फिश होते हैं वो समुद्र के किनारे की ओर आ जाते हैं। अब जो राइज और फॉल होता है water का tide की वजह से, उसकी वजह से कई इलाकों में कई जगहों पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी उसको यूज किया जाता है। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ें तो आगे अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे अब हम पढ़ते हैं ocean currents के बारे में। Ocean currents, अब यहां पर मैंने कहा था कि शुरू में ही कहा था कि जिस तरीके से जो हमारा नदियां होती हैं, जिस तरीके से या फिर और भी जो water का मूवमेंट होता है, उसी तरीके से ओशियन में भी जो water है वो हमेशा मूव करते रहता है, वो स्थिर नहीं रहता है। जैसे इस मैप में आप देखिएगा, आपके बुक में होगा, बैक बुक आपने अगर खोल के रखा हुआ है तो देख सकते हैं कि इसमें जो ये एरोज दिखाए गए हैं ये क्या दिखा रहे हैं, ये एक तरीके से water का मूवमेंट दिखा रहे हैं कि जो समंदर होता है उसमें कहां से water किस तरीके किस डायरेक्शन में मूव करते रहता है। और यही है हमारे ocean currents. Ocean currents कि समंदर का पानी एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहा है, एक डायरेक्शन से दूसरी डायरेक्शन मूव कर रहा है, यही हमारा क्या हो गया, ओशियन करंट हो गया। अब ये देखिए ocean currents जो होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। देखिए दो प्रकार कौन कौन से हैं जो कि आपकी किताब में बताए गए हैं। पहला है वार्म, पहला है वार्म ocean current और दूसरा है cold ocean current. Warm ocean current और कोल्ड ocean current, ये एक तरीके से कैसे काम करते हैं। अब देखिए यहां पर आप देखिए मैप को, मैप में आपको अच्छा तरीके से समझ में आ जाएगा।
मैप में देखिए यहां पर ये इक्वेटर का रीजन है, ये पूरा इक्वेटर का रीजन है जीरो डिग्री। यहां पर आप जानते हैं कि धूप ज्यादा पड़ता है, यहां पर गर्मी ज्यादा होती है, तो यहां का पानी जो है वो बहुत ही गर्म हो जाता है। तो यहां से जो आपके करेंट्स जनरेट होते हैं, यहां से जो करेंट्स निकलते हैं, ओशियन करंट, ओशियन की जो धाराएं निकलती हैं समंदर की, ये होती हैं वार्म धाराएं, यानी कि गर्म धाराएं होती हैं जो इस रीजन से जनरेट होती हैं, निकलती हैं। अब आप ये भी जानते हैं कि जो पोल वाला रीजन है यहां पर काफी सर्दी होती है, ठंडी होती है, यहां पर बर्फ होता है, बहुत ही ठंडक होती है यहां पे। तो इस रीजन से जो ओशियन करेंट्स जनरेट होंगी वो क्या होंगी, वो ठंडी होंगी, ठंडी होंगी। तो यहां पर जो जनरेट होगा आपके पोल्स के तरफ, या तो इस तरफ ऊपर या तो इस तरफ नीचे, तो ये क्या करंट होंगी, कोल्ड करंट होंगी, कोल्ड water करंट। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं दो तरीके के ओशियन करंट होते हैं, वार्म ओशियन करंट और कोल्ड ओशियन करंट। इसको हमने देख लिया। अब देखिए यहां पर अब हम बात कर लेते हैं कि जो ओशियन करेंट्स हैं इनका इंपॉर्टेंस क्या है या फिर इनका फायदा क्या है। अब देखिए जो ओशियन करंट होता है ये हमारे जो समुद्र के किनारे के जो रीजन होते हैं इनके क्लाइमेट को या फिर इनके टेम्परेचर को प्रभावित करते हैं। इसकी वजह से क्या होगा कि वार्म ओशियन करंट जिस इलाके के आसपास से गुजरेगा, समुद्र के किनारे से गुजरेगा, उस इलाके में काफी एक तरीके से गर्मी बढ़ जाएगी, वहां पर गर्मी आ जाएगी। और वहीं अगर कोल्ड ओशियन करंट मूव कर रहा है आपके शहर के बगल से, यानी आपका शहर अगर समुद्र के किनारे है तो वहां पर आपको काफी ठंडी ठंडी हवाएं देखने को मिलेंगी, यानी आपके आसपास का जो टेम्परेचर है वो काफी वो ठंडा कर देगा, यानी कि एक तरीके से क्लाइमेट कंडीशन को ये प्रभावित करते हैं। अब देखिए जिस जगह पर ये वार्म और कोल्ड ओशियन करंट मिलते हैं यहां पर सबसे अच्छे फिशिंग ग्राउंड्स होते हैं, यहां पर मछलियां भरपूर मिलती हैं, यहां पर आप मछलियों को पकड़ने का काम बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि आपके जापान और ईस्टर्न कोस्ट का जो इलाका है, नॉर्थ, नॉर्थ अमेरिका के ईस्टर्न कोस्ट का, यहां पर ये चीजें पॉसिबल हो पाती हैं। अब इसके अलावा एक और चीज है कि देखिए जो ये जगह है जहां पर ये वार्म और कोल्ड ओशियन करंट मिलते हैं, यहां पर काफी फॉगी वेदर होता है, यहां पर आपको हमेशा फॉग देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से नेविगेशन में परेशानी होती है। ये एक तरीके से इसका नुकसान है कि काफी फॉग होगा, आपको कुछ दिखेगा नहीं, नेविगेशन आपको जो समुद्र के जो जहाज होते हैं उनका करना काफी मुश्किल होता है। तो इस तरीके से यह हमारा यहाँ पर चैप्टर खत्म होता है, ये वीडियो खत्म होता है। तो मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।